हेलो फ्रेंड्स, मैं अभिषेक मौर्य फिर से स्वागत करता हूं एक बार आपका Examgarh चैनल में। फ्रेंड्स, हम लोग संविधान पढ़ रहे थे, संविधान के बारे में तीन चार वीडियो बना चुके हैं। आज हम उसी के क्रम में आगे पढ़ेंगे कार्यपालिका, विधायिका एवं न्यायपालिका। दोस्तों, ये वाला टॉपिक जो है थोड़ा क्रिटिकल है, लोगों को समझ में कम आता है, लेकिन आज इसको हम पार्टिकुलर पढ़ेंगे, अलग अलग डिवाइड करके पढ़ेंगे, जिससे आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी। आइए हम समझते हैं कार्यपालिका, विधायिका एवं न्यायपालिका क्या क्या होते हैं, समझने का प्रयास करते हैं एक एक चीज़ों को। देखिए, कार्यपालिका क्या होता है, विधायिका क्या होता है, न्यायपालिका क्या होता है। तो विधायिका देखते हैं पहले। विधायिका विधि सुने होंगे आप, विधि, विधि अर्थात विधेयक, विधेयक जिसको बिल बोलते हैं। जब कोई भी कानून बनना होता है भारतीय संविधान में या भारत देश में, तो पहले हम जो है विधेयक पास करते हैं, बिल पास करते हैं। वो जो है संसद में बिल पास किया जाता है, उसके बाद वहाँ पे संसद के जो सदस्य होते हैं वो और राष्ट्रपति का हस्ताक्षर होता है, तब वो जाके कानून बन जाता है, कानून का रूप ले लेता है। तो विधायिका जो विधेयक जब पास होता है, ये जा इसमें कार्यपालिका के लोग जो सदस्य होते हैं वो हस्ताक्षर करते हैं। और विधायिका पास होने के लिए अगर कोई विरोध कर रहा है, उसके विपक्ष में बोल रहा है, तो उसके सज़ा का प्रावधान जो है न्यायपालिका के अंडर में है। उसको क्या सज़ा मिलेगी, क्या कैसे होगा, ये न्यायपालिका निश्चित करती है। तो हम लोग आज कार्यपालिका देखते हैं, पहले कार्यपालिका, उसके बाद विधायिका देखेंगे, फिर न्यायपालिका देखेंगे। कार्यपालिका, जैसा कि हम लोग जानते हैं, हमारे भारत देश में दो स्तर में सरकार का गठन होता है, एक राज्य स्तर पे और एक केंद्र साथ केंद्र स्तर पे। तो हम आइए दोनों के बारे में देखते हैं। केंद्र, राज्य। तो केंद्र में सबसे बड़ा जो है कार्यपालिका का जो सबसे बड़ी शक्ति होती है वो राज्यपाल के रा, राष्ट्रपति के हाथों में निहित होती है। पहला राष्ट्रपति, फिर उपराष्ट्रपति दूसरा, तीसरा प्रधानमंत्री, जिसके अंदर में वास्तविक शक्ति होती है। देखिए, हम लोग जानते हैं राष्ट्रपति जो है भारत का प्रथम नागरिक होता है, उसके अंदर में तमाम शक्तियां होती हैं, लेकिन जो है वो शक्तियों का संचालन जो है राष्ट्र प्रधानमंत्री के माध्यम से किया जाता है। इसीलिए जो है हम लोग राष्ट्रपति को नाम मात्र की शक्ति के रूप में जानते हैं और प्रधानमंत्री को जो है वास्तविक शक्ति का हकदार माना जाता है।
तो आइए हम एक एक लोगों के बारे में पढ़ते हैं। देखिए, हम लोग ऐसे पहले आज कार्यपालिका, न्यायपालिका, विधायिका के बारे में पढ़ लेंगे, फिर हम हर वीडियो में टॉपिक वाइज राष्ट्रपति के बारे में, फिर उपराष्ट्रपति के बारे में, फिर प्रधानमंत्री के बारे में पढ़ेंगे। प्रधानमंत्री के बाद होता है मंत्रिमंडल। मंत्रिमंडल। अब मंत्रिमंडल के कई भाग होते हैं, जैसे हो गया केंद्रीय मंत्री, राज्य मंत्री, उपमंत्री। ये तीन प्रकार के मंत्री होते हैं, केंद्र मंत्री, राज्य मंत्री और उपमंत्री। कार्यपालिका को समझने के लिए हम लोगों को एक चीज़ और जानने की जरूरत पड़ती है। कार्यपालिका को भी हम लोग दो भागों में बांट सकते हैं, एक अस्थाई और दूसरा अस्थाई। अस्थाई वो लोग होते हैं जो परीक्षा दे के जो है नियुक्त किए जाते हैं, उनको नियुक्ति लेटर मिलता है। जैसे हमारे यहाँ I S P C S अधिकारी होते हैं, ये साठ बासठ साल के लिए नियुक्त किए जाते हैं परीक्षा के माध्यम से, तो ये अस्थाई होते हैं। और अस्थाई होते हैं जो पाँच साल के लिए चुने जाते हैं, जैसे हमारे यहाँ के प्रधानमंत्री और विधायक, सांसद, मंत्री, राष्ट्रपति, ये लोग पाँच साल के लिए चुनाव होता है, इसलिए अस्थाई होते हैं। ये पाँच साल के बाद हटा दिए जाते हैं, फिर से इनका चुनाव होता है। लेकिन जो ये अस्थाई होते हैं, ये हमारे यहाँ के जो राज्य विधि अधिकारी हैं, तमाम जो सरकारी अधिकारी हैं, वो जो है साठ बासठ वर्षों के लिए नियुक्त किए जाते हैं, इसलिए इनको अस्थाई के रूप में हम लोग जानते हैं। तो हम लोगों ने केंद्र के बारे में समझा कि केंद्र में कौन कौन शक्तियाँ हैं। राष्ट्रपति हैं, उपराष्ट्रपति हैं, प्रधानमंत्री हैं, मंत्रिमंडल है। मंत्रिमंडल को मैंने तीन भागों में डिवाइड किया, केंद्रीय मंत्री, राज्य मंत्री और उप मंत्री। अब हम आते हैं राज्य में। राज्य में देखते हैं कैसे कैसे इसका डिवाइडेशन किया गया है। राज्य में उसी तरीके जैसे यहाँ राष्ट्रपति होता है केंद्र में, वैसे यहाँ पे होता है राज्यपाल। राज्यपाल। उसके बाद दूसरे पे होता है मुख्यमंत्री। आइए देखते हैं, रुको मंत्री परिषद। अगर मुख्यमंत्री और मंत्री परिषद।
मंत्रिपरिषद। तो जैसा कि हम लोगों ने अभी देखा था, अस्थाई और अस्थाई दो तरह के जो हैं ये होते हैं। इसमें जो है हमने बताया था जितने भी केंद्र और राज्य में पद होते हैं जो कि चुनाव के थ्रू होते हैं, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और राज्य में राज्यपाल, मुख्यमंत्री एवं मंत्रिपरिषद, ये जो है अस्थाई होते हैं। और रा, जो राज्य सरकार या केंद्र सरकार के अधीन अधिकारी नियुक्त किए जाते हैं साठ बासठ साल के लिए, ये अस्थाई होते हैं। हम लोगों ने भी पढ़ा। अब आइए देखते हैं हम विधायिका, विधायिका के बारे में देखते हैं। विधायिका को भी हम लोग दो स्तर पर बांट सकते हैं, पहला केंद्र, दूसरा राज्य। केंद्र में भी एक सदन होता है, राज्य में होता है विधान मंडल। जैसा कि हम लोगों ने पिछली वीडियो में देखा था, सदन के भी दो भाग होते हैं, एक लोकसभा, लोकसभा, दूसरा राज्यसभा। अब विधानमंडल में आते हैं, विधानसभा, इसके भी दो भाग होते हैं, विधान परिषद। अब आइए देखते हैं हम लोग जो प्रधानमंत्री होते हैं, आप लोग देखिए लोकसभा में जो मेंबर होते हैं एक्चुअली में वही विधायिका होते हैं, जिनको हम वास्तविक रूप से सांसद के रूप में जानते हैं, सांसद के रूप में। लोकसभा में जो चुन के जाते हैं वो हमारे सांसद होते हैं, और ये प्रधानमंत्री जो हमारे होते हैं ये एक सांसद ही होते हैं, ये लोकसभा के भी सदस्य होते हैं और यहाँ प्रधानमंत्री बन जाते हैं। तो इस तरह तरह से हम लोग देख रहे हैं कि जो विधायिका है वही कार्यपालिका भी है, ये लोग दोनों में काम कर सकते हैं। जब वो किसी बिल को पास करने के लिए लोकसभा में बैठते हैं, किसी विधायक विधेयक को पास करने के लिए, तो लोग संसद के रूप में जाने जाते हैं। वही जब मंत्री बनकर मंत्रिमंडल के रूप में कार्य करते हैं, मंत्रिमंडल का मंत्री होता है, केंद्रीय मंत्री, राज्य मंत्री एवं मुख्यमंत्री, ये प्रधानमंत्री, तब यही कार्यपालिका के रूप में भी जाने जाते हैं। इस तरह से हम लोगों ने देखा कि जो विधायिका के सदस्य हैं लोकसभा राज्यसभा में, वो कार्य कार्यपालिका में भी काम करते हैं। दोनों का एक बॉन्डिंग के रूप में कार्य करते हैं, ये दोनों लोग एक दूसरे में काम करते हैं। अब हम समझते हैं विधानमंडल एवं विधानसभा। विधानसभा के जो सदस्य होते हैं, विधानसभा के जो सदस्य हैं वो विधायक कहलाते हैं। तो ये जो हैं, हम लोगों ने पढ़ा था पिछली वीडियो में कि हमारे संविधान में तीन प्रकार की सूचियां हैं, संघ सूची, राज्य सूची एवं समवर्ती सूची। जो संघ सूची है, इसमें कोई भी नियम कानून बनाने का अधिकार सिर्फ केंद्र सरकार को है। जो राज्य सूची है, इसमें भी कोई नियम कानून बनाने का अधिकार सिर्फ राज्य सरकार को है। और जो समवर्ती सूची है, इसमें केंद्र एवं राज्य दोनों का हस्तक्षेप हो सकता है कोई नियम या विधि विधेयक पास करने में। तो इस तरह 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 से हम लोग देखे हैं कि संघ और राज्य सूची, संघ सूची, समवर्ती सूची, इन तीनों में कौन-कौन कानून बना सकता है, इसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को जो है कार्यपालिका एवं विधायिका दोनों डिवाइड करके हम लोग हमने पढ़ाया है, आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब हम आते हैं न्यायपालिका पे, देखते हैं न्यायपालिका क्या चीज़ है। न्यायपालिका को भी जो है हम उतले स्तर से निचले स्तर के रूप में देख सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट, उसके नीचे हाई कोर्ट, उसके नीचे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, जिसको हम सिविल कोर्ट बोलते हैं, जो हमारे जनपद में स्थित होते हैं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट। लेकिन हम इस चीज़ को जो है अलग नहीं मान सकते हैं, मतलब हम इसको जो है ये नहीं कह सकते हैं कि ये केंद्र सरकार का है, ये राज्य सरकार का है, ये इस तरीके से डिवाइडेशन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि न्यायपालिका जो है स्वतंत्र है। यहाँ हम लोगों ने पढ़ा कि विधायिका और कार्यपालिका एक दूसरे के रूप में बॉन्डिंग के रूप में काम करते हैं। इसके सदस्य ही इसके सदस्य बन जाते हैं, बाद में वो मंत्री के रूप में कार्य करते हैं तो कार्यपालिका कहलाते हैं। वही जब सांसद के रूप में कार्य करते हैं लोकसभा में, तब वो विधायिका कहलाते हैं। लेकिन इन दोनों से डिवाइड होके ये न्यायपालिका कार्य करता है। इसमें सरकार का, लोकसभा, राज्यसभा, मंत्री का कोई हस्तक्षेप नहीं होता है, ये पूरी तरह से स्वतंत्र है। तो जो ये स्वतंत्रता है कार्यपालिका विधायिका के बीच में और न्यायपालिका जो स्वतंत्र है, इसका अनुच्छेद 50 में इसका जिक्र किया गया है। इन दो, इन सब तीनों चीज़ों को डिवाइड किया गया है। ये दोनों जो हैं बॉन्डिंग के रूप में कार्य कर सकते हैं, लेकिन न्यायपालिका सबसे स्वतंत्र है, यहाँ सरकार का कोई हस्तक्षेप नहीं होता है। और यहाँ हम डिवाइड नहीं करते हैं, कर सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट सिर्फ केंद्र सरकार की जो मामले होंगे उसी की सुनवाई करेगा, राज्य सरकार के जो मामले की सुनवाई हाई कोर्ट करेगा, ऐसा कुछ नहीं है। जैसे हम लोग डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में अपील किए हैं, यहाँ से हम कोई मुकदमा हार जाते हैं और संतुष्ट नहीं हैं तो हम चले जाते हैं हाई कोर्ट में। हाई कोर्ट में गए, हाई कोर्ट में भी मुकदमा जो है हम हार गए, अभी भी संतुष्ट नहीं है, तब हम इसकी अपील, अपील जो है सुप्रीम कोर्ट में भी कर सकते हैं। अर्थात ये जो, ये तीनों जो हैं स्वतंत्र हैं, आप कहीं भी जा सकते हैं, ये अलग-अलग केंद्र राज्य में डिवाइड नहीं है। तो हम लोगों ने न्यायपालिका के भी बारे में पढ़ लिया। इस तरीके से हमारा जो, हमारे संविधान की जो शक्तियाँ निहित हैं कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका में, निहित हैं। हम लोगों ने आज इसके बारे में पढ़ा और उम्मीद करते हैं आप लोगों को जो है समझ में आ गया होगा। अब जो है आप लोग जो है इसके बारे में जितने भी क्यूज हैं क्यूज को हल करेंगे किसी भी एप्लीकेशन पर जाकर, आपको सारे क्वेश्चन, क्वेश्चन कोई फंसेगा नहीं। जो भी क्वेश्चन जो है आपको फंसेगा आप कमेंट बॉक्स में टाइप करिएगा, उसके बारे में हम फिर से आपका जवाब देंगे। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद है तो, तो दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।